फ्रेंड्स, आप सबका मेरे चैनल में स्वागत है। एक कटोरी मेरी यहाँ मसूर की दाल बच गई थी। फिर क्या इनको parathe बनाने के लिए चलते हैं। दो कटोरी आटे को मैंने छान के तसली में तैयार कर लिया था। अब इसमें कुछ मसाले मिक्स कर लेते हैं। पहले एक चम्मच पिसा हुआ धनिया डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच पिसी हुई मिर्च डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच पिसी हुई हल्दी डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच अजवाइन डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच हींग डाल देंगे और क्रश करके कस्तूरी मेथी रखी थी इसको भी डाल देंगे। अजवाइन हींग को भी डाल दिया है। अब हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स हो गए मसाले। अपनी दाल डाल देंगे। फ्रेश एक बड़ी चम्मच मलाई डाल देंगे। इसको भी हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दाल और मलाई को आटे में बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब पानी की सहायता से डो लगा लेंगे। पानी की छींटे मारते जाएंगे और डो को लगाते जाएंगे। इस तरीके से डो बनके तैयार हो जाएगा। जितनी पानी की आवश्यकता हो उतना ही पानी दीजिए। छींटे मारने से बिल्कुल डो बनके तैयार हो गया मेरा। देखिए कितना अच्छा डो बनके तैयार हो गया। बिल्कुल नरम नरम डो लगाया है मैंने। अब इसे पाँच मिनट रेस्ट के लिए रख देंगे कपड़ा ढक के। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब इसमें अपना नमक मिला लेते हैं और डो कितना नरम है देखिए। अब नमक मिला के तैयार कर लेंगे। हाथों की सहायता से नमक को बहुत अच्छे से आटे में मिला देंगे। देखिए नमक मिल के तैयार हो गया। आटा भी बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हो गया। अब इसे परथन लगा लिया। अब अपनी लोइयां काट लेंगे और हाथों की सहायता से गुथल गुथल के बहुत अच्छे से पेड़े की लोई बना के तैयार कर लेंगे। अब इसमें आटे को डस्ट करके पाटे पे रख लेंगे और छोटी रोटी के आकार का बेल के हम तैयार कर लेंगे। छोटी रोटी बिल गई है। अब इसमें हम ऑयल लगा लेंगे। देखिए अब ऑयल लगा लिया है मैंने। अब एक तरफ से पलट देंगे। अब इधर भी ऑयल लगा लेंगे, दूसरी तरफ से पलट देंगे। इस तरीके से हाथों से ऐसे करके थपथपा के अपनी लोई को बड़ा कर लेंगे। अब आटे को डस्ट करके parathe को अच्छे से बेल लेंगे। इस तरीके से तिकोने parathe बहुत अच्छे बनते हैं और किनारियों से बेलना है जिससे paratha हमारा बिल्कुल मोटा ना रहे। इस तरीके से ये भी paratha बेल के तैयार हो गया है। इसको एक प्लेट में कर लेते हैं। दूसरी लोई में भी मैंने ऐसे गुथल गुथल के बना के आटा डस्ट करके छोटी रोटी बेल लेंगे। इसमें भी ऑयल को लगा लेंगे। देखिए और इस तरीके से एक तरफ से पलट देंगे, फिर दूसरी तरफ से ऑयल लगा के पलट देंगे और हाथों से बढ़ा देंगे। अब आटे को डस्ट करके इस parathe को भी अच्छे से बेल के तैयार कर लेंगे।
ये पराठा भी हमारा बेल के तैयार हो गया है। ऐसे ही हम सारे पराठे को बेल के प्लेट में कर लेंगे। देखिए सारा सारे पराठे बेल के तैयार हो गए हैं। इधर मैंने गैस ऑन के ऑन करके नॉन स्टिक तवा रख दिया था। अब इस अपने पराठे को डाल देंगे, पराठे को पलट देंगे। पराठा जब अच्छे से नीचे से हो गया फिर ऑयल लगा देंगे। आप चाहें तो बटर और देसी घी में भी सेक सकते हैं। इस तरीके से पराठे को पलट लिया। अब और सेक देंगे इसको, ऊपर से और लगा के अच्छे से सेक देंगे पराठे को। पराठा हमारा जितना अच्छा सेकेगा खाने में उतना ही टेस्टी बनता है। उलटते पलटते इस पराठे को भी बहुत अच्छे से सेक लेंगे गोल्डन होने तक। ये बची हुई दाल के पराठे बहुत टेस्टी लगते हैं, आप इसको ज़रूर बनाइएगा। देखिए एक पराठा बनके मेरा तैयार हो चुका है, इसको प्लेट में निकाल लेंगे, सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं। अब दूसरे पराठे को भी हम उसी में डाल देंगे नॉन स्टिक तवे पे और इसको भी पलट के वैसे ही सेक लेंगे दबा दबा के। अगर आज आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही हो तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए। अगर न्यू न्यू है तो ज़रूर सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को। देखिए कितना अच्छा पराठा बनके तैयार हो रहा है। कोई भी दाल बची हुई आप उस दाल के ऐसे ही पराठे बना के तैयार कर सकते हैं। दाल आपकी वेस्ट भी नहीं होगी और बच्चे और बड़े छोटे सब इस पराठे को मांग मांग कर खाएंगे। ये पराठे हमारे यहाँ बहुत टेस्टी बने थे। इस तरीके से सारे पराठे बना के मैंने तैयार कर लिए थे। मेरे यहाँ सबने बहुत मन से खाए थे, सबने बहुत इंजॉय किए, सबने बहुत तारीफ़ की कि पराठे बहुत टेस्टी बने हैं। इसको अचार से, चटनी से, दही से इंजॉय कर सकते हैं। मेरे यहाँ सबने अचार से और चटनी से इंजॉय किए। फिर क्या आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप इसको बना के कमेंट ज़रूर करना और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। Thanks for watching. फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। फिर क्या पराठों को देख के तो बिल्कुल मुझे सब्र ही नहीं हो रहा। फिर क्या हम चलते हैं खाने के लिए। Thanks for watching, like और सब्सक्राइब।